दोस्तों, tata power की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज गिरावट है। अब इस गिरावट के पीछे वजह है बाजार में गिरावट, और बाजार में गिरावट के पीछे वजह है इंटरनेशनल मार्केट में गिरावट, जो हमने फ्राइडे के दिन बहुत ही ज़बरदस्त देखी। अगर इसके बीच में देखें तो फ्राइडे को हमारे बाजार ने तो बहुत ही शानदार तेज़ी दिखाई थी, लगभग 1000 पॉइंट की हमने तेज़ी देखी, लेकिन लगभग अब 600 पॉइंट की गिरावट भी हो चुकी है। तो जो तेज़ी थी वो आधी यहाँ पे खत्म होती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन क्या आने वाले समय में फिर से पॉजिटिव माहौल बनेगा और क्या इस गिरावट का हमें फ़ायदा उठाना चाहिए? यहाँ पे देखें तो बहुत ही शानदार गुड न्यूज़ निकल के आ रही है पावर सेक्टर को लेकर। अब वो क्या गुड न्यूज़ है उसको अच्छे से समझेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस गिरावट का हमें फ़ायदा उठाना चाहिए, क्या डिप में हमें tata power में खरीदारी करनी चाहिए, और दूसरी तरफ अगर देखें तो बाजार की क्या संभावना बन रही है, इन सारी बातों को इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। सबसे पहले अगर हम बी एस ई सेंसेक्स की बात करें तो तीन बजे के आसपास का टाइम है, 56,763 के आसपास है, जहाँ पे 663 पॉइंट की बड़ी गिरावट है, 1.16% गिरा हमारा बाजार। निफ्टी एनर्जी की बात करें तो यहाँ पर भी बड़ी गिरावट है, 25,140 के स्तर पर करीब 440 पॉइंट की बड़ी गिरावट हो रही है, 1.72% यानी सेंसेक्स से भी ज़्यादा निफ्टी एनर्जी में गिरावट है। नतीजा ये है कि tata power में भी हमें उतनी ही गिरावट देखने को मिल रही है। फिलहाल देख सकते हो स्टॉक की शुरुआत 216 पर हुई थी और लो बना है 212 का, हाई है 218 का। फिलहाल स्टॉक अपने लो लेवल की तरफ ही है, यानी 212 पर है। गिरावट और भी हो सकती है, फिलहाल 1.76% की गिरावट है। जैसे कि बाजार स्लिप हो रहा है वैसे ही यहाँ पे tata power में भी हमें गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें तो स्टॉक ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। आप देख सकते हो कि कोविड काल में ये 28-30 रुपये के आसपास का स्टॉक था, 300 तक जाके आया, कम समय में बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया। लेकिन पिछले छः महीने से स्टॉक में कोई भी हमें तेज़ी देखने को नहीं मिल रही है। लेकिन वन ईयर के हिसाब से अभी भी अच्छा रिटर्न दे रहा है स्टॉक, करीब 26% का, क्योंकि 168 के आसपास स्टॉक था एक साल पहले। लेकिन छः महीने के हिसाब से देखें तो यहाँ पे अभी भी ज़बरदस्त लॉस हो रहा है, करीब 15% का, दो सौ इक्यावन के आसपास स्टॉक चल रहा था। तो छः महीने के हिसाब से यहाँ पे काफ़ी बड़ा लॉस है। जिसने वन मंथ के पहले निवेश किया होगा उसको भी फिलहाल 10% का लॉस देखने को मिल रहा है। 236 के आसपास स्टॉक था, तो पिछले छः महीने से स्टॉक में गिरावट जारी है। लेकिन यहाँ पे tata power की बात करें तो कंपनी फॉसिल फ्यूल्स और नॉन फॉसिल फ्यूल्स दोनों ही सेगमेंट में अच्छे से काम कर रही है। अब ये इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन का कामकाज है इनका। इसके अलावा अगर आप देखें तो company coal based power plant, gas और ऑयल तीनों ही सेक्टर में कंपनी काम कर रही है। इसके अलावा कंपनी के विंड पावर और सोलर प्रोजेक्ट भी है और काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। और कंपनी ईवी चार्जिंग का कारोबार भी तेज़ी से कर रही है, स्मार्ट मीटर और स्मार्ट होम प्रोडक्ट भी बना रही है कंपनी। ये सारी जो गतिविधियाँ है ये वाकई में tata power को दूसरी कंपनियों से हटके साबित करती है। यहाँ भी बाजार के लिए जो सबसे बड़ी टेंशन है वो है हमारा इंडियन रुपीज़, जो लगातार पीट रहा है और लग रहा है कि 82 तक चला जाएगा, क्योंकि फिलहाल ये 81.85 के आसपास है। और जब 80 के आसपास आ गया तभी लोगों को चिंता हो रही थी कि क्या ये 80 हो जाएगा, लेकिन 80 भी हो गया, अब ये 82 होने की भी तैयारी है। तो लगातार पिटाई हो रही है और टेंशन तो बहुत सारी है, लेकिन इसके बीच में एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। सितंबर मंथ की बात करें तो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन ज़बरदस्त बढ़ा है, यानी 13.31% की बढ़त देखने को मिल रही है इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन में, और जो करीब 127.39 बिलियन यूनिट्स का इस्तेमाल हुआ इस सितंबर मंथ में।
स्टार्ट के छः महीने ही देखें तो 11.65 परसेंट की ज़बरदस्त जंप देखने को मिल रही है यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन में। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है लगातार बढ़ रही है। इसके पीछे वजह यह है कि जो पेंडेमिक का दौर था वो खत्म हो चुका है, लॉकडाउन सारे खुल चुके हैं और लगातार बिजनेस की गतिविधियाँ तेज़ी से आगे बढ़ रही है, यानी एक तरह से कारोबार पूरी पटरी पे आ चुका है और इसीलिए हमारी जो पावर डिजिटल जो ग्रोथ है वो डबल डिजिट में आ चुकी है। दूसरी तरफ अगर देखें तो ये इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ने का सबसे बड़ा रीज़न ये भी है कि फेस्टिवल सीजन शुरू हो चुकी है और इस वजह से भी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ रहा है। अप्रैल से लेकर सितंबर की बात करें 2022 की तो करीब जो बढ़त है वो 11.65 परसेंट की रही है, जो करीब 786.5 बिलियन यूनिट का रहा है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर 2021 में बात करें तो ये 740.40 बिलियन यूनिट का इस्तेमाल हुआ था। और अगर 2020 की बात करें तो 625.33 बिलियन यूनिट का इस्तेमाल होता है अप्रैल से सितंबर के मंथ में। तो ये आप देख सकते हो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी बढ़त हो रही है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ज़बरदस्त बढ़त हो रही है। और ये देख सकते हो कि इस समय जो इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन है वो पिछले दो साल में सबसे शानदार है। सितंबर महीने में ही देखें तो सबसे ज़बरदस्त डिमांड रही है, हाईएस्ट डिमांड सितंबर में करीब 199.47 गीगावाट की डिमांड बढ़ी है। तो इस तरह से देखें तो लगातार इलेक्ट्रिसिटी डिमांड बढ़ रही है। पीक पावर सप्लाई की बात करें तो 180.73 गीगावाट का रहा है सितंबर 2021 में, यानी पिछले साल से देखें तो ज़बरदस्त जंप देखने को मिल रहा है। पिछली बार 180 गीगावाट का ये पीक टाइम था, इस बार ये 199 तक पहुंच गया। और 2020 की बात करें तो जो पीक आवर में जो सबसे हाईएस्ट जो नोट की गई है कंजम्पशन वो थी 176.41 गीगावाट की। तो लगातार बिजली की इस्तेमाल बढ़ रही है और इसी वजह से हमें इसमें एक बड़ी पॉजिटिव संभावना दिखाई दे रही है। अगर हम 2019 की बात करें तो जो पिक डिमांड थी पावर की वो 173.14 गीगावाट की थी। यहाँ पे जो एक्सपर्ट्स की राय निकल के आ रही है वो कह रही है कि ये डबल डिजिट ग्रोथ है, ये आगे भी जारी रहेगी और अक्टूबर महीने में इसमें और बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, क्योंकि एक तरह से फेस्टिवल सीजन की डिमांड और दूसरी तरफ कमर्शियल एक्टिविटीज़ पूरी स्वभाव पे है इस समय, तो उसका बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो आने वाले समय में पावर सेक्टर के जितने भी शेयर हैं उनको भी तेज़ी का फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन बढ़ेगा तो जो क्वार्टर थ्री होगा वो बहुत ही बेहतर रहेगा। यानी इस बार क्वार्टर टू तो क्वार्टर वन से अच्छा रहने की पूरी संभावना है, लेकिन क्वार्टर थ्री उससे भी शानदार रह सकता है। दूसरी तरफ देखें तो कंपनी ईवी चार्जिंग के ऊपर भी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। ये सबसे जो मेन बिजनेस के बाद इनका सेकंड बिजनेस है ईवी चार्जिंग में इन्होंने अपना जो गोल सेट किया वो काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे सरकार की तरफ से भी कहा गया कि 2030 तक ईवी चार्जिंग का पूरे हिंदुस्तान में जाल बिछाया जाएगा। यहाँ पे tata power ने देखे तो करीब 2200 चार्जिंग पॉइंट ऑलरेडी इंस्टॉलिश कर दिया है अलग अलग 200 सिटीज़ के अंदर, और अभी 1400 चार्जर है वो अभी अलग अलग स्टेज में है जो जल्दी ही इंस्टॉल हो जाएंगे। तो पूरे हिंदुस्तान में ईवी चार्जिंग का जाल बिछाया जा रहा है tata power की तरफ से। यहाँ पे सरकार ने अपना जो टारगेट सेट किया उसके हिसाब से 46,000 ईवी स्टेशन लगाने हैं 2030 तक, और इसमें एक बहुत बड़ा योगदान tata power की तरफ से होने वाला है।
दूसरी तरफ अगर देखें तो tata power लगातार ग्रीन एनर्जी सेक्टर में भी सक्रिय है और लगातार बहुत सारे सोलर प्रोजेक्ट साइन कर रहे हैं। और ऑलरेडी हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया है, सितंबर महीने में ही उन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट साइन किए हैं, चाहे वो ज़मीन के ऊपर हो या पानी में हो, हर तरह के प्रोजेक्ट कंपनी कर रही है और बहुत सक्सेसफुली आगे बढ़ रही है। और इसीलिए tata power भले ही इस समय छः महीने से इसकी प्राइस नहीं बढ़ी हो, लेकिन आने वाले समय जैसे ही इसमें पॉजिटिव माहौल बनना शुरू होगा, स्टॉक एक तरफा दौड़ेगा, वैसे ही दौड़ेगा जब ये 28 से 300 तक चला गया था। क्योंकि ये एक तरह से देखें तो ये इसकी जो रफ्तार है वो कछुए की रफ्तार है, क्योंकि आखिर जीतता तो कछुआ ही है। तो बिल्कुल इसमें लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके आपको निवेश करना चाहिए, स्टॉक को आपको मिस नहीं करना चाहिए। जैसे कि अब क्वार्टर टू क्लियर हो चुका, जल्दी हमारे सामने क्वार्टर टू का रिजल्ट भी होगा। इससे पहले अगर हम इसके पिछले एक साल की परफॉर्मेंस देखें तो आंकड़े बहुत ही ज़्यादा उत्साहवर्धक है। देख सकते हैं आप जून 2021 में ten thousand one hundred thirty two crore rupees का इनका टोटल जो रिवेन्यू था वो लगातार हर क्वार्टर में बढ़ते हुए जून 2022 में fourteen crore sorry fourteen thousand four hundred ninety five crore रुपये तक पहुंच गया। तो ये आप देख सकते हो कि बहुत ही बड़ा जंप है, करीब 50% का जंप है पिछले एक साल में। तो रेवेन्यू में बहुत ही शानदार बढ़ोतरी हुई। अब यहाँ पे प्रॉफिट देखे कंपनी का तो जून 2021 में 391 करोड़ रुपये का प्रॉफिट था, जो लगातार हर क्वार्टर में बढ़ते हुए जून 2022 में 795 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। तो प्रॉफिट दुगुना हो गया, यानी आप देखें तो रिवेन्यू लगभग डेढ़ गुना हुआ और प्रॉफिट तो सीधा दुगुना हो गया एक साल में। इसका मतलब कंपनी का कारोबार बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और आने वाले समय ये स्टॉक कुछ कमाल कर सकता है। तो लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके आपको tata power में निवेश करना चाहिए और इस गिरावट का आपको फायदा उठाना चाहिए। आने वाले समय में डेफिनेटली आपको tata power में बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। फिलहाल बाजार के सेंटीमेंट थोड़े से निगेटिव बने हुए हैं, इस वजह से आपको तेजी देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन जैसे ही tata power का स्टॉक दौड़ने लगेगा यह एक तरफा दौड़ेगा। तो बिल्कुल बिना डरे निवेश करें और अगर आप ऊपर के लेवल में निवेश करके फंसे हुए तो निचले लेवल से खरीदारी करके अपने एवरेज को नीचे लाने की भी कोशिश कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.